नमस्कार। आज दुनिया में हर कार्य संभव है। मंगल पर जाना संभव है। कितना भी लंबा ब्रिज बनाना हो, समुंदर के ऊपर बनाना हो या समुंदर के नीचे बनाना हो, संभव है। तो असंभव क्या है? असंभव है सिर्फ एक छोटी सी चीज, आपका हृदय। आपका हृदय परिवर्तन हो जाए, ये बड़ा मुश्किल काम। आपका स्वभाव चेंज हो जाए, ये बड़ा मुश्किल काम। आपने देखा है दुनिया में ऐसे ऐसे लोग हैं जो हर तरह से सफल हैं, बिजनेस टाइकॉन हैं, उन्होंने पता नहीं कितने लंबे लंबे बड़े बड़े काम किए, लेकिन आप कभी उनकी शक्ल देखिए, कभी आप उनका चेहरा देखिए, ऐसी मुस्कुराहट उनके चेहरे पे नहीं होती। कई लोग ऐसे होते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सभी होते हैं। और आप उनके सामने कितनी भी हंसी की बातें करिए, कितना मनोविनोद करिए, कितने चुटकुले सुनाइए, अच्छे गीत गाइए, लेकिन मजाल है कि उनके चेहरे पे कोई हंसी आ जाए। मुश्किल। ऐसा क्यों होता है? कभी आपने सोचा है? sahajta, saralta वो नहीं है उनके पास। तो क्या वो इतने बड़े बिजनेस टाइकून हुए हैं या उन्होंने बहुत सारे बड़े-बड़े काम किए हैं, तो इसके बाद क्या वो सफल है? नहीं, वो सफल नहीं है। क्योंकि दुनिया की सबसे बड़ी चीज है आपकी जिंदगी, आपका शरीर, आपका रहन-सहन और आपका स्वभाव। और अगर स्वभाव ही सरल नहीं है तो आप जीने में आनंद कैसा पाएंगे? आप देखिए, कुछ लोग हंसते रहते हैं, हमेशा मुस्कुराते रहते हैं। क्यों? saralta, sahajta है। और saralta कैसे आती है, sahajta कैसे आती है? खुद को कुछ भी नहीं समझना, सामने वाले के भीतर भी अपने जैसा भगवान है, मौजूद है, ऐसा मानो। अगर आपको सामने वाले में अच्छाइयाँ नजर आती है, क्वालिटी नजर आती है, भगवान नजर आता है, तो समझ लीजिए फिर आप सहज हो गए। तो फिर आप सभी की बातों में हंसेंगे, अच्छी-अच्छी बातों में मुस्कुराएंगे। पर कई लोग देखिए दिन भर यही सोचते हैं कि फला आदमी मेरे लिए गलत सोच रहा है, सामने वाला बैठा आदमी मुझे गलत निगाह से देख रहा है, या वो मेरे बारे में गलत गलत बातें करता है। ऐसा कठोर दिल किसी किसी का होता है, सारा दिन शक की निगाह से देखते हैं।
सब ये जो ज्ञान है एक न एक दिन आपके द्वारे आता है, लेकिन कई लोगों को टच होकर के निकल जाता है, कई लोग उसको पकड़ लेते हैं। आप इसको पकड़िए, सहज हो जाइए। जिस दिन आप सहज हो जाएंगे, सरल हो जाएंगे, आपको समझ में आ जाएगा कि आप पिछली जिंदगी कितनी बड़ी भूल में गुजार रहे थे। सहज होने में जो आनंद है वो किसी चीज़ में नहीं है। एक बार सहज होके देखिए, सरल होके देखिए, जिंदगी मुस्कुरा उठेगी। नमस्कार।